नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो SSC CGL 2022, 2023 या जो 2021 वाले एस्पिरेंट हैं जो ज्वाइन करेंगे टैक्स असिस्टेंट डिपार्टमेंट को, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको टैक्स असिस्टेंट की लेटेस्ट ओरिजिनल जो salary slip है वो दिखाने वाला हूं। आपको ये बताऊंगा कि कितनी सैलरी है इस टाइम पे, X city, Y city, Z city में सैलरी किस तरीके से आपकी वेरी करेगी। उसके अलावा इन हैंड आपको कितना सैलरी मिलेगा। उसके अलावा जो बच्चे 2022 वाले हैं वो जब ज्वाइन करेंगे टैक्स असिस्टेंट डिपार्टमेंट को तो उनको कितनी सैलरी मिलेगी, 2023 वालों को कितनी मिलेगी। तो ये जो salary slip है वो टैक्स असिस्टेंट की। अब आप खुद सोचिए कि ये सीजीएल की मिनिमम पोस्ट है, अब पीएसए भी इसमें मिनिमम पोस्ट में आ जाएगा। तो आप खुद सोचो कि अगर आपको सीजीएल के थ्रू ये टैक्स असिस्टेंट की भी जॉब मिल जाती है तो आपको कितनी ज़्यादा सैलरी मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पे प्रमोशंस के भी चांसेस बहुत ज़्यादा बनेंगे, क्योंकि अब जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उसमें रिस्ट्रक्चरिंग का काम होने लगा है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रमोशंस के भी एस्पेक्ट बढ़ेंगे। ढेर सारे जो एस्पिरेंट हैं उनको, जो मतलब सीनियर हैं, मतलब जो काम कर रहे हैं डिपार्टमेंट में, उनको प्रमोशंस का भी मौका मिलेगा। तो एज ए टैक्स असिस्टेंट अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको इन हैंड कितनी सैलरी मिलेगी उसके बारे में यहाँ पे आपको मैं लेटेस्ट जो salary slip है उसके थ्रू सारी बातें बताने का प्रयास करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो को बनाने का पर्पस जस्ट फॉर मोटिवेशन है कि आपको मोटिवेशन मिले कि हाँ अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको कितनी सैलरी मिलेगी। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो salary slip है वो जून मंथ की है, जून 2022 की। तो जो सैलरी है अब अगले साल जो होगी वो और कुछ बढ़ जाएगी, टीए भी आपका बढ़ता है, डीए भी बढ़ता है, सब कुछ बढ़ता रहता है, तो उसके हिसाब से आपकी वेरी करेगी। ठीक है, तो आप लोग देख पा रहे होंगे इसका जो मतलब पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो मैंने हाइड कर दी है। जो इसका आपका पे लेवल है वो आपका जो है 25,500 से लेकर के 81,100 रुपये तक रहता है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि अगर आप ज्वाइन करोगे टैक्स असिस्टेंट के रूप में तो आपको 25,500 जो आपका बेसिक पे है वो मिलेगा। इसके अलावा ढेर सारे और भी एडवांटेज आपको मिलते हैं। तो ऐसा नहीं कि 25,500 ही आपकी सैलरी होगी, आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा होगी। और जब आप एज ए रिटायर अगर टैक्स असिस्टेंट के थ्रू होते हैं तो आपका जो बेसिक पे है वो इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक जाता है। ठीक है, तो जो बेसिक पे है आपका वो कितना है, 25,500। उसके अलावा डीए जो है यहाँ पे 34% के हिसाब से यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, ये कितना है आपका 34% के हिसाब से, ये कितना यहाँ पे है 8,670, जबकि डीए जो है अब बढ़ गया है जो कि अड़तीस हज़ार हो गया है, अड़तीस, अड़तीस परसेंट हो गया, अड़तीस परसेंट हो गया, चौंतीस परसेंट से बढ़ के अड़तीस परसेंट यानी कि 4% का यहाँ पे इंक्रीजमेंट हो चुका है आपका।
तो ये मान के चलिए कि एक हज़ार रुपये और इसमें आप ऐड कर लो। उसके अलावा एच आर ए जो है वो पैंतालीस सौ नब्बे रुपये, ये बाई सिटी का, जो कि बाई सिटी में आपका अठारह परसेंट मिलता है, जबकि एक्स सिटी में ये आपका सत्ताईस परसेंट है। तो अगर एक्स सिटी की बात करेंगे तो एक्स सिटी की अगर salary slip निकालेंगे तो तीन हज़ार तीन हज़ार ये और एक हज़ार ये, यानी कि टोटल आपका चार हज़ार का डिफरेंस आ जाएगा। यानी कि जो आप यहाँ पे टोटल सैलरी तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौरासी रुपये देख रहे हैं, ये आपकी सैंतालीस हज़ार से ऊपर आपकी सैलरी बनेगी। उसके अलावा टीपीटी जो अलाउंस है वो आपका कितना है, अड़तालीस सौ चौबीस रुपये। तो जो टोटल आपका बना वो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौरासी बना। इसमें से कुछ डिडक्शन भी होते हैं, जैसे कि प्रोफेशन टैक्स के रूप में दो सौ रुपये कटता है, C G E G I S government की स्कीम है इसके लिए तीस रुपये। उसके अलावा एम्प्लॉय टीयर वन इसके लिए चौंतीस सौ सत्रह रुपये। उसके अलावा सी जी एच एस आपका दो सौ पचास यानी कि अड़ता अड़तीस सौ सत्तानवे रुपये ये डिडक्शन होता है। फिर उसके अलावा ये आपका ये कुछ और एक जो रसीद है वो कटती है चालीस रुपये की। तो टोटल इतना डिडक्शन होने के बाद आपको जो सैलरी इन हैंड मिल रही है वो उनतालीस हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये मिल रही है। अब उनतालीस हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये में क्या क्या कमी है? एक तो ये हज़ार रुपये आपका इसका बढ़ जाएगा, हज़ार रुपये आपका किसका बढ़ जाएगा, ये जो आपका डीए है वो आपका उसका हज़ार रुपये बढ़ जाएगा। उसके अलावा अगर आप एक्स सिटी में हो तो तीन हज़ार रुपये इसका बढ़ा लो, यानी कि इस टाइम पे प्रेजेंट जो सिनेरियो है चार हज़ार और मान लो यानी कि चवालीस हज़ार के आसपास आपको सैलरी इस समय मिल रही है। तो जाहिर सी बात है कि ये हर साल बढ़ती रहे, क्योंकि डीए भी आपका हर साल बढ़ता है। तो जो 2022 वाले बच्चे हैं तो ये मान के चलिए कि जो उनका टोटल सैलरी होगा वो पचास हज़ार प्लस होगा और इन हैंड सैलरी उनको इन हैंड जो सैलरी होगा बाई सिटी में वो पैंतालीस हज़ार के आसपास मिलेगा। जबकि अगर हम एक्स सिटी की बात करें तो एक्स सिटी में इन हैंड सैलरी आपको पचास हज़ार प्लस मिलेगा। दो हज़ार बाईस बाईस वालों को, दो हज़ार तेईस वालों को तो इससे ज़्यादा ही मिलेगा। तो ये है आपकी इन हैंड सैलरी। तो ये वीडियो बनाने का जो पर्पज़ है वो सिर्फ और सिर्फ इतना है ताकि आपको एक मोटिवेशन मिल सके कि अगर आप बेरोजगार हैं तो खुद सोचिए कि अगर आप सीजीएल के थ्रू एक कोई जॉब पा लेते हैं, टैक्स असिस्टेंट की अगर आपको जॉब मिल जाती है तो आपको चालीस हज़ार रुपये, चवालीस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी मिल रहा है। अभी अगर 2022 वाले ज्वाइन करेंगे उनको पचास हज़ार मिलेगा और 2023 वाले जो हैं उनको उससे भी ज़्यादा मिलेगा। तो एक पचास हज़ार साठ हज़ार अगर आपको सैलरी मिल रही है तो आप एक अच्छी लाइफ स्टाइल अपनी जी सकते हैं। तो इसलिए कहना आपसे ये चाहता हूँ कि इस बार काफ़ी अच्छी वैकेंसी है 2022 में, तो इसके लिए ज़बरदस्त तरीके से मेहनत करिए। उसके अलावा 2023 में भी ढेर सारी वैकेंसी आने वाली है। वैकेंसी इस बार काफ़ी ज़्यादा है और आप इस बार सिलेक्शन अगर नहीं ले पाए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि वैकेंसी मिशन मोड पे चल रही है। तो दम लगा के प्रिपरेशन करिए। जो बच्चे 2022 का टीयर वन एग्जाम दे चुके हैं वो अपना टाइम ख़राब मत करें, मेंस की प्रिपरेशन करें। उसके अलावा 2023 का भी आपका ये बता दिया है एसएससी ने कैलेंडर के थ्रू कि कब आपका फॉर्म आएगा, तो आप लोग अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि आपका कंपटीशन जो सिलेक्टेड एस्पिरेंट है उनसे, जो बंदा चार पाँच साल से तैयारी कर रहा है उससे है। तो जब आप मेहनत करेंगे तभी यहाँ पे सिलेक्शन ले पाएंगे।
तो उम्मीद करता हूँ कि जिस पर्पज़ से मैंने इस वीडियो को बनाया वो चीज़ आप समझ पाए होंगे। इस एक मोटिवेशन के लिए मैंने इस वीडियो को बनाया। तो करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।